नौकरी नहीं न्याय चाहिए, ये नारा जो है DR RITU SINGH जो 100 दिनों से ज़्यादा हुए धरने पर बैठी हुई थी, ये नारा वो लगा रही थी। अब लड़ाई यहाँ तक पहुँच गई है कि उनका जितना भी सामान था सब उठा के फेंक दिया गया और यहाँ तक कि बात यहाँ पहुँच गई है उनका टेंट तक हटा के फेंक दिया गया है। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। नौकरी नहीं न्याय चाहिए की लड़ाई में एक बहुजन समाज की बेटी DR RITU SINGH जो है वो 100 से ज़्यादा दिनों से धरने पर बैठी हुई थी। हम आपको ये बता दें, धरने का कारण था जो दौलत राम कॉलेज है उसकी जो डॉक्टर सविता रॉय हैं वो एक जातिवादी प्रिंसिपल हैं। जिस तरीके से उन्होंने जातिवाद करके बहुजन समाज की बेटी DR RITU SINGH को निकाल दिया गया, जो 35 बच्चों के, जो बच्चे एग्जिस्ट ही नहीं करते थे वहाँ, वहाँ उनके फर्जी हस्ताक्षर लेके इस चीज़ को दिखाते हुए उनको निकाल दिया गया। और उसके बाद वो विश्वविद्यालय गेट नंबर 4 में, विश्वविद्यालय गेट नंबर 4 के सामने वहाँ वो अपने, अ, आंदोलन पे बैठी हुई थी। शांतिपूर्वक आंदोलन चल रहा था, लेकिन कुछ ही दिन पहले, 2 या 3 दिन की बात होगी कि वहाँ पर पुलिस आई और एकदम से सब कुछ उठा के फेंक दिया। और जो वीडियो है उसमें DR RITU SINGH रोते हुए जो बहुजन समाज है उससे गुहार लगा रही हैं, भीख मांग रही हैं कि मेरे साथ आइए, मेरे साथ खड़े होइए। और साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि, और साथ ही साथ ये भी बता रही हैं कि किस तरीके से जहां वो बैठी हुई थी वहां पे उस चीज़ को लगातार जो ज़मीन थी उस ज़मीन को धोया गया है और जो गौमूत्र है उस तक से वहां पे वो छिड़काव किया गया है कि वहां बहुजन लोग बैठे थे। साथ ही साथ वो ये भी बता रही है कि जो वहाँ डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा थी उस तक का अपमान किया गया है, उस तक को जो डॉक्टर अंबेडकर थे, बाबा साहेब, जिन्होंने हमें संविधान से जीना सिखाया है, जातिवाद से मुक्त करा है, उन तक की प्रतिमा का अपमान किया गया है। और यहाँ तक कि कल की ही बात है, DR RITU SINGH खुद बता रही है कि उन पर पत्थरबाजी तक की गई है। और जो ये, अ, पुलिस, जो अमित शाह की पुलिस है, जिस सरकार ने एकदम से एक तरीके, इस तरीके से उनके आंदोलन को हटा देना, जो शांतिपूर्वक आंदोलन चल रहा था और इस तरीके की गतिविधि करना और वो बिना बात के कुछ भी कर देना, वो वीडियो में बता रही है कि मैं बस फ्रेश होने गई और फिर आके देखती हूँ तो हमारा सामान नहीं है, अ, बाबा साहेब की प्रतिमा तक का अपमान किया गया और हमारा सामान उठा के फेंक दिया गया। और साथ ही साथ एक वीडियो में ये भी नजर आ रहा है कि उनको किस तरीके से बहुजन समाज के लोगों को बर्बरता के साथ ले, लेते जा रहे हैं, उनको डिटेन करके लेके जा रहे हैं, बल्कि उनकी गलती कोई नहीं है। और साथ ही साथ वहां पे चेतावनी तक का एक पोस्टर लगा दिया गया है जिसमें 144 धारा लगा दी गई, कोई इकट्ठा तक नहीं हो सकता है और अगर कोई इकट्ठा होके बैठता भी है तो उनको पुलिस पकड़ के ले जाएगी। यहाँ पर इतनी कड़ाके की ठंड में लोग अपने घर में बैठे हुए हैं, वहां DR RITU SINGH अपनी न्याय की लड़ाई लड़ रही है।
न्याय की लड़ाई लड़ रही है। पहले लड़ाई जो थी वो पहले नौकरी की नहीं न्याय की थी कि उनको न्याय मिलना चाहिए, उन्हें नौकरी नहीं न्याय चाहिए। और अब लड़ाई यहाँ तक पहुँच चुकी है कि उनको आंदोलन तक करने नहीं दिया जा रहा है। शांतिपूर्वक आंदोलन जो चल रहा था उस तक को करने नहीं दे रही है। जो अमित शाह की पुलिस है, सोचिए किस तरह की बर्बरता दिखाई जा रही है एक बहुजन समाज की बेटी के साथ। अब बहुजन समाज जो है वो अपनी हक की लड़ाई भी न लड़, हक की लड़ाई भी नहीं लड़ सकता है क्या? इस तरीके से बहुजन समाज को किस तरीके से जातिवाद, जातिवादी लोग जो है किस तरीके की बर्बरता दिखा रहे हैं और बहुजन समाज को उठ के बाहर भी नहीं आने दे रहे हैं। आपको रोहित वेमुला तो याद होगा, जिसको, जिसकी संस्थानिक हत्या हुई, जातिवाद प्रशासन ने उनकी जान ले ली थी। इस तरीके से दूसरी तरफ अगर ये देखा जाए, डॉक्टर रितु सिंह जो अपनी न्याय की मांग कर रही हैं और साथ ही साथ साथ ही साथ लक्ष्मण यादव, उनको तो आप जानते ही होंगे। लक्ष्मण यादव जो 14 साल से एक कॉलेज में पढ़ा रहे थे और 14 साल पढ़ाने का नती-, नतीजा उन्हें ये मिला है कि उनको कॉलेज से ही निकाल दिया गया। एक बार फिर से यहाँ पे जातिवाद देखने को मिल जाता है। उनकी भी लड़ाई जारी है और जो डॉक्टर रितु सिंह जो सिर्फ न्याय मांग रही थी, उनके आंदोलन को इस तरीके से ख़त्म कर देना और 144 ल-, धारा लगा देना, ये कहाँ का न्याय है? डॉक्टर रितु सिंह जो है उन्होंने शुरुआती दौर में ही कहा था कि मेरे मरने पर ना आया जाए, उससे अच्छा मेरा साथ दिया जाए, क्योंकि उनका यही कहना है कि अगर मेरे साथ खड़े होंगे जो बहुजन समाज के लिए आवाज़ उठाती रही है, अगर बहुजन समाज के लोग ही उनके साथ नहीं आएंगे तो कहाँ से न्याय मिलेगा। जिस तरीके से बहुजन समाज की बेटी के साथ इस तरीके का व्यवहार किया जा रहा है, साथ में साथ ही साथ इसका शिकार और भी बहुजन समाज के लोग हो रहे हैं। तो यही अपील है कि उनके साथ आए और उनके साथ खड़े हों और उनका साथ दें। इस तरीके से जो आंदोलन चल रहा था उसमें तमाम चीज़ें हो रही थी कि, अ, बहुजन समाज एकत्रित होकर उनके साथ इकट्ठा हो रहा था, लेकिन एकदम से इस तरीके से टेंट वगैरह हटा देना और अंबेडकर, जो डॉक्टर अंबेडकर हैं, बाबा साहेब हैं, उनका अपमान करना, ये कहाँ तक सही है। वहीं पे कड़ाके की ठंड में वो ज़मीन पर बैठी हुई वो गुहार लगा रही हैं कि हमें न्याय दो, और बार-बार जो पुलिस है उनको हटा रही है, वहाँ पे इकट्ठा नहीं होने दे रही है, दोबारा जो है वहाँ पे आंदोलन नहीं करने दे रही है, क्योंकि 144 धारा तक वहाँ पे लगा दी गई है। जिस तरीके से मनुवादी विचार के जो लोग हैं वो बहुजन समाज को जीने ही नहीं दे रहे हैं। मतलब अगर बहुजन समाज के लोग अगर बाहर उठ के भी आएंगे और अपनी आवाज़ उठाएंगे तो इस तरीके से उनको दबा दिया जाएगा, लेकिन वहीं अगर मनुवादी लोग अपनी आवाज़ उठाएंगे तो उन्हें कोई कुछ नहीं कहेगा। वहीं बहुजन समाज की बेटी जो डॉक्टर रितु सिंह है, बेबाक होकर बोलती है और बहुजन समाज के लिए आवाज़ उठाती हैं, तो उनके साथ यही बर्बरता की जाएगी, इस तरीके का व्यवहार किया जाएगा। वो जो बहुजन समाज की बेटी है वो रोते हुए बोल रही है, आप सोचिए उनकी जो आंखों में वो दर्द दिख रहा है, किस तरीके से वो रो रही हैं और न्याय मांग रही हैं। और जो इस तरीके से बोलेगा उसको अमित शाह की पुलिस जो है, सरकार जो है, जातिवादी तरीके से इस तरीके से उखाड़ फेंक देगी, उनका आंदोलन खत्म कर देगी। तो यही बात है कि कहाँ का न्याय है कि उनको एक आंदोलन और शांतिपूर्वक आंदोलन जो प्रदर्शन चल रहा था वो तक उन्हें करने नहीं दिया जा रहा है। जो डॉक्टर रितु सिंह है वो आपसे पैसा नहीं मांग रही हैं, आपकी जायदाद नहीं मांग रही हैं, वो सिर्फ न्याय मांग रही हैं।
और न्याय ही मांगने के चक्कर में उनको पुलिस इस तरीके से हटा रही है और उनको आंदोलन तक नहीं करने दे रही है। आपको बता दें, DR RITU SINGH ने खुद अपने Twiter पर ट्वीट करके एक वीडियो डाली है और उस पर लिखती हैं कि हम इनकी नज़रों में जो अछूत हैं, देखो कैसी यूनिवर्सिटी का किया जा रहा है ये शुद्धिकरण। बाबा साहेब की प्रतिमा हटाकर, अछूतों का धरना हटाकर धोया जा रहा है। गंगा जल और गौमूत्र से हमारा हमारा का धरना स्थल ठीक है, इस जगह पर लगी थी बाबा साहेब की बड़ी प्रतिमा। विश्वविद्यालय के इतिहास इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ। तो वही वो कह रहे हैं कि जहां हम बैठे थे, जहां हम धरना दे रहे थे, सौ दिन से ज़्यादा धरना दे रहे थे, वहां पे इस तरीके से उसको गंगा जल से धोना और तमाम गौमूत्र से धोना कि ये इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ होगा कि बहुजन समाज जो है अपने न्याय की लड़ाई लड़ रहा है और वहीं दूसरी तरफ इस तरीके की चीज़ें सामने आ रही हैं। और वहीं वो एक और Twiter पे पोस्ट डालती है कि दमन और शोषण के दौर में नील क्रांति की नई लहर दिल्ली विश्वविद्यालय में आई मनु चरम पर है। जब ड्यू में 136 दिन से हम लोग बैठे थे, उस वक्त अंबेडकर को हटाकर उस जमीन का शुद्धिकरण करना हमें बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं है। तो यही उनका कहना है कि इस तरीके से उनको हटा दे रहे हैं, लेकिन एक बार फिर से वो कह रही है कि हम वहीं से आंदोलन स्टार्ट करेंगे, वहीं से शुरुआत करेंगे, वहीं पे बैठेंगे, हमें कोई नहीं हटा सकता क्योंकि हम न्याय मांग रहे हैं, किसी किसी का पैसा या जायदाद नहीं मांग रहे हैं। बाबा साहेब ने जो संविधान दिया, मतलब आज 2024 चल रहा है, आज के दौर में भी आज़ादी के इतने सालों बाद भी जो जातिवाद जातिवादी लोग हैं और जो मनुवादी विचारधारा के लोग हैं, अभी तक समाज से ख़त्म नहीं हुआ है। इस तरीके से बहुजन के साथ बर्बरता करना, इस तरीके का व्यवहार करना, मतलब 2024 दौर है लेकिन अभी भी जातिवाद जो है वो ख़त्म नहीं हो पा रहा है। इस तरीके की जो विचारधारा है वो ख़त्म नहीं होने को आ रही है कि एक बेटी जो है जो न्याय मांग रही है, उस तरीके सिर्फ न्याय मांग रही है और कुछ नहीं मांग रही है और रोते हुए गुहार लगा रही है बहुजन समाज से कि हमारे साथ आए और खड़े हों। अब देखते हैं आगे क्या होता है, कब तक ये आंदोलन चलता है। वहाँ पे पुलिस जो है 144 धारा के बाद जो है अब किसी को इकट्ठा तक नहीं होने दे रही है, तो आंदोलन कैसे चलेगा, कब तक जारी रहेगा, आपका इसमें क्या मानना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।